Hello everyone, welcome back to Quartal Deviation एक एक्जाम्पल तम्हें लास्ट वीडियो मां जोयो एक एक्जाम्पल आवे चहे जे मां डिरेक्ली ओकन गेट वी Q1 and Q3 स्टार्ट करिये चहे बिफोर दाट चेक करी लेए के बद्दा डिटा असेंडिंग ओडर मां प्रोपरली चहे Yes, it is So, स्टार्ट करिये चहे आपड़े Quartal Deviation नूँ equation side मा लगो चू Q3-Q1 divided by 2 Q1 पाइंट करवा मांटे Value of N plus 1 by 4th item इतलेके Value of आपड़ा N केटला चहे 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7 7 plus 1, 8 8 divided by 4th item इतलेके 2nd item तो Q1 चहे 2nd item 2nd item इतले This is 1st, this is 2nd तो Q1 आपड़े डिरेक्ली मढ़ी जाईचे 121 जो पोइंट मा हो तो आपड़े थोड़ी प्रोसेस लांबी करवी पड़ात Next Q3 जे चहे Value of 3 times N plus 1 By 4th item इतलेके Value of 3 times 2 किमके आपड़े यहां 8 by 4, 2 आवे चहे जे N plus 1 by 4 चहे तो यह ओल्रेडी गणेला चहे तो तो टो तो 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 6th item is 4.5. Now, it's time to calculate coefficient of Quartal deviation. जे छे, Q3-Q1, एक लिके 9, आना, divided by 130 plus 121. आप बनने नू ज़ दिविजन आवे छे, आप बनने नू ज़ दिविजन आवे छे, आप बनने नू ज़ दिविजन आवे छे, आप बनने नू ज़ दिविजन आव से एनो answer तमारे करवानो छे. So, this is how we can calculate Quartal deviation and coefficient of Quartal deviation. एक शोटकट हे छे, के जो नूम्बर of observation ओड आपे ला होई, like 3, not 3 actually, 5, 7, 9, 11. आवा जो ये observations होई, तो तमने Q1 आने Q3 directly मढ़ी सके छे. जो नूम्बर of observation इवन होई, तो we have to calculate with that point and everything. जे point थी find करी जे, point करी ना पे जे, ए आपड़ प्रोसेस कररी दोड़े जे. आरी ते तम्ये Quartal deviation find करी सको. जो नूम्बर of observation ओड आपे ला होई तो. हवे आपने next example करी ये. तो आए example जे, जे मा observations छे frequency नी साथे आपेला छे. लाइक, 1 छे, 3 ताइम सावे छे, 3 छे, 12 ताइम सावे छे, 5 छे, 18 ताइम सावे छे, and so on. तो find करवानी जे equation छे, as it is छे, Q1 ने Q3. But we know, जेरे median find करता था, तियरे आपड़े position find करवा माटे, especially frequency आपेली होई तियारे, तियरे आपड़े CF नो यूज करता था, अहीं आपण CF नो यूज करवा पड़ से, कराण के observation आतियरे आपणने पांच छे देखाई जे, पन एक्चुल मां ए पांच observations न थी, okay, तो आपड़े स्टार्ट करिए, CF calculate करवा माटे, फर्स CF 3 जावे चे, सेकंड बनने नूँ addition, अटले के 15, एन आपची आउसे 3, 33, next आवे चे 5, 4, 45, and next, finally 50 अटले के आपड़ा n पांच 50 हर से, ultimately आपड़े दरके दरकनू addition करिये चे, now q1 find करू होई, तो equation h है, that is a value of n plus 1 by 4th item, तो n एक लेके 50, 50 plus 1, 51, 51 divided by 4, एक लेके 12.75 पांच आपड़े के 12.75 पांच तो 12.75 पांच आपड़े, cf मांथी कई बे-frequency वच्चे मढ़े चे, जे चे 3 अने 15, 12.15 ए 3 अने 15 जे cf चे, ए बन्ने निवर चे वढ़े चे, तो इनो मतलब है हो थाई चे, के 3rd नंबर ना अब्जर्वेशन सुधी 1 अच चे, 4th नंबर थी चालू कर इने 15 नंबर ना अब्जर्वेशन सुधी 3 आवे चे, तो 4th ही 15 मा 12.5 पणावी जाए, 12.75 पणावी जाए, तो आपनो जे q1 चे, ए आवे से 3, सेम आविजर्वे ते q3 फाइंड करवानू चे, अगें सेम एक्वेशन, 3 ताइमस n ब्लस 1 बाई 4 पोजिशन, यह लेके 3 ताइमस, 12.75, आउल्रेडी कैल्गुलेट करेलू चे, 3.27, 3 इन्टू 12.75, बने नू मल्टिप्लिकेशन करिये तो आवे चे, 38.25 आईटम, तो 38.25 पोजिशन, कया बे नंबर नी बच्चे आवे, CF मां आभी नंबर नी बच्चे, 33 आने 45 नी बच्चे, 33 सुधी 5 आवे चे, observation नंबर 33 सुधी 5 आवे चे, 34 ती चालो करें ने 45, 34 ती 45 करिये, एकले आपड़ो नंबर आवी जाए, तो ए नंबर मां कॉण छे, ए नंबर मां छे 7, तो Q3 is equal to 7, now QD is equal to Q3 minus Q1 divided by 2, 10, that is 4 by 2, तो तो धी तो जो को ऐए चे चे, तो वाइद आवी लिए छे आवे चे, 7-3, 4, निचे आदीशन 7 plus 3, 10, तेन लिए इकल तो, सॉर्य, 0.4 जिए आवे चे, क्वाटल देविएचिन, पैट, एक्यू.